दोस्तों इस video में हम कवर करेंगे insert comment. Insert comment का यूज़ क्या होता है, तो आइए इसे एग्जांपल के साथ समझते हैं। insert comment जनरली किसी भी सेल को सिलेक्ट करके उसके उसके द्वारा कोई भी अगर वर्क किया गया होता है या कोई पैसा दिया गया होता है तो उसे हम comment के थ्रू दिखा सकते हैं। जैसे यहाँ पर एग्जांपल में आपको दिखाया कि आफ्ताब आलम है जो कि इसके इसके ऊपर comment insert किया गया और इंसर्ट में क्या लिखा है कि he want to paid his fee in installment base एक हज़ार रुपया पर मंथ, यानी ये हर महीने एक हज़ार का फ़ी देगा और इंस्टॉलमेंट बेस आपका पैसा देगा। तो ये आपका एक insert comment होता है। जैसे आप प्रोफार्मा के थ्रू समझते हैं, यहाँ पर आपका एक प्रोफार्मा excel में बनाया गया है। excel में आपका देखते हैं तो सभी स्टूडेंट का नाम वगैरह दिया गया है। हर बंदे का अलग अलग पेमेंट सिस्टम बना रखा है कि कौन कौन कितना पेमेंट कब देगा। सपोज प्रमोद यादव हर महीने एक हज़ार रुपये का इंस्टॉलमेंट पे करेगा तो आप प्रमोद को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद आप insert comment के ऊपर क्लिक करते हैं। insert comment के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको कमेंट लिखने के लिए मैसेज आता है। यहाँ पर आपका जो यूज़र पहले से लॉगिन होता है उसका नाम दिखा जाता है, तो आप इसको मिटा देते हैं। अब यहाँ पर आप जो कमेंट लिखना होता है यहाँ पर आप कमेंट लिखते हैं। सपोज ये आपको मंथली एक हज़ार का पेमेंट देगा तो आप लिख दीजिए कि ही पेड एक हज़ार रुपया पर मंथ। तो ऐसे करके आप इसके ऊपर कमेंट लिख दिए, बाहर क्लिक कर देते। अब जिसके ऊपर आपने comment insert करा रखा है उसके ऊपर आपका ये रेड सिंबल बनता है, जिसके ऊपर रखते ही आपको वो शो करता है। बालाजी के ऊपर अगर इंसर्ट करना है तो आप सेम वही काम राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद insert comment. अगर इसका इंस्टॉलमेंट जो है टोटल वन टाइम पे करना है और नेक्स्ट मंथ में पे करेगा तो आप यहाँ लिख देंगे कि he paid his one time payment one time payment on next month, one time payment on next month. तो इस तरीके से आप इसका जो भी कमेंट है वो लिख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम comment ka use karte hai, जो कि किसी भी सेल को सेलेक्ट करके और कमेंट आप इंसर्ट करते हैं। जब आप माउस को रखते हैं तो उसका जो भी कमेंट आप इंसर्ट करा रखे हो उसको शो करते हैं। अब कमेंट अगर एडिट करना है तो एडिट करने के लिए आप इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद आप यहाँ देखते हैं तो Edit Comment का ऑप्शन देता है, जिसको क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं। अगर ये है कि आपका जो मंथली इंस्टॉलमेंट देना नेक्स्ट मंथ पे करना है वो आपको कितना देना है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि वो आपको आठ हज़ार रुपया देगा, तो आठ हज़ार लिख सकते हैं। या कुछ भी आपको इसमें से मिटाना है, कुछ घटाना बढ़ाना, तो आप यहाँ पर इसका यूज़ कर सकते हैं। फिर बाहर क्लिक करते हैं, इसका यहाँ जाते हैं तो देखते हैं तो ये आपका एक कमेंट एडिट हो गया। तो इस तरीके से हम कमेंट को एडिट करते हैं। इसके अलावा अगर आपको कमेंट को delete करना है, सपोज इसने पेमेंट दे दिया नेक्स्ट मंथ और इस कमेंट को हटाना है तो आप इसको राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद Delete Comment के ऊपर क्लिक करते हैं। Delete Comment करते हैं तो यहाँ पर आपका रेड सिंबल खत्म हो गया, यानी इसके ऊपर से कमेंट डिलीट हो गया। तो इस तरीके से हम तीन ऑप्शन का यूज़ करते हैं, कमेंट को इंसर्ट करना, कमेंट को delete करना और कमेंट को एडिट करना। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।